नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं रूपा बुधिराजा, मैं tarot card reader, vastu expert and numerologist. बात करते हैं पाँच सितंबर के और दैनिक राशिफल के। आज का दिन बारह की बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, चलिए जानते हैं। मेष राशि की बात करते हैं। सबसे पहले मान सम्मान में वृद्धि होती हुई नजर आती है, नए लोगों से संपर्क होते हुए नजर आते हैं। आज का दिन कुछ अच्छा दिखाई देता है, कुछ लाभ होता हुआ, छोटा मोटा लाभ होता हुआ नजर आता है। वृषभ राशि की बात करें तो आपका दिखाई देता है आज का दिन आप अपने सारे काम जल्द से जल्द निपटा लेंगे। घर में भी काफ़ी एक्टिव रहते हुए नजर आते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं और आपको गुड रिजल्ट भी मिलते हुए नजर आ रहे हैं। मिथुन राशि की बात करें तो कुछ काम में रुकावट आ सकती है। आज का दिन कुछ सेहत को लेकर डावाडोल मामला रह सकता है। आज का दिन आप अपनी हेल्थ को ध्यान रखें, पैसे का फ्लो बना हुआ है। कर्क राशि की बात करें तो मन में कई तरह की दुविधाएं आ सकती हैं। कोई ऐसा चीज़ है जो मन को लेकर आपका, जिसे कहते हैं ना, मन ना लगना, चीज़ें ना अच्छी होना, मन में विचार बहुत तरह के आना। आज का दिन कर्क राशि वालों आपके मन में बड़ी उथल पुथल रहती हुई नजर आती है, जो कि शाम होने तक ठीक हो जाएगी। आज का दिन आप अपने मन में नियंत्रण रखने की ज़रूरत। बात करते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों की बात करें तो लोगों से दूरियां बनाने की आप कोशिश कर सकते हैं, लोगों से दूर रहने की कोशिश कर सकते हैं। ज़िद से हानि हो सकती है, ज़िद में किसी भी चीज़ में ना पड़े। दोस्त आपकी हेल्प कर सकते हैं, आपको हेल्प मिल सकती है। कन्या राशि की बात करें तो मन में करुणा भाव रहेगा, कहीं ना कहीं दूसरों की मदद करते हुए आज का दिन दिखाई देते हैं। आपके लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा। बात करते हैं तुला राशि की। धन आएगा, न्यू अपॉर्चुनिटीज मिलती हुई आज का दिन दिखाई देती है। बात करते हैं कन्या राशि की। आपको माता पिता का ख्याल रखने की ज़रूरत है, कुछ नया सीखने की ज़रूरत है। नौकरी में आज का दिन आपका बेहतर जाता हुआ नजर आता है। तो कन्या राशि वालों आज का दिन बेहतर। वृश्चिक राशि की बात करें, ससुराल वालों से कोई अप्रिय समाचार आपको आ सकता है, मन अशांत रह सकता है। धनु राशि वालों की बात करें तो कोई आ, कहते हैं ना, यात्रा का योग बन सकता है, अचानक यात्रा करते हुए नजर आते हैं। महिलाओं को खासकर कुछ कार्य भार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। जितनी भी धनु राशि की आ, महिलाएं हैं उनको आ, कुछ कार्य भार बढ़ता हुआ नजर आता है। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि की बात करें, आज कोई मनोरंजन का कार्य कर सकते हैं, कुछ मूवी का प्लान कर सकते हैं, कहीं बाहर जा सकते हैं। आज का दिन आप full in full on entertainment करते हुए नजर आते हैं। बात करते हैं कुंभ राशि की। लंबे समय से चली आ रही चिंताएं आज आपकी खत्म होंगी, कुछ ना कुछ धन का लाभ आज का दिन आपको हो सकता है। मीन राशि की बात करें तो दिखाई देता है मेहनत से आप सबके दिल जीतते हुए नजर आते हैं, अपने टारगेट को अचीव करते हुए नजर आते हैं। ये था बारह की बारह राशियों का हाल। मैं आपसे फिर जुड़ूंगी अगली राशि के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और खुश रहिए।